नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama T V पे। मैं पूनम आपके साथ। अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के बीच रामानंद सागर की रामायण एक बार फिर चर्चे में आ गई है। इसकी शूटिंग के दिनों से जुड़े कई फैक्ट्स सामने आए हैं। रामानंद सागर के बेटे प्रेम सागर ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि शो में हनुमान का रोल करने वाले दिवंगत एक्टर दारा सिंह नौ घंटे तक कुछ नहीं खाते थे। दरअसल उनके किरदार के चलते उनको भारी मेकअप करना पड़ता था। उन्होंने बताया कि दारा सिंह के मेकअप में लगभग तीन से चार घंटे लगते थे, क्योंकि उन दिनों प्रोस्थेटिक मेकअप नहीं हुआ करता था। उनको हनुमान के रोल के लिए पूंछ भी लगानी पड़ती थी, इसके कारण वो ठीक से बैठ भी नहीं पाते थे। सेट पर उनके लिए एक स्पेशल स्टूल बनवाया गया था। स्टूल में कट लगा हुआ था जिसमें वो अपनी पूंछ के सहारे बैठा करते थे। इतना ही नहीं, प्रेम सागर ने यह भी कहा कि उनके पिता रामानंद सागर बहुत डेडिकेशन के साथ काम किया करते थे। वह सुबह चार बजे उठकर शूटिंग किया करते थे। प्रेम सागर ने बताया कि उन दिनों सबसे बड़ी समस्या वानर सेना की थी, क्योंकि वानर सेना के लिए लगभग पाँच सौ लोगों की आवश्यकता थी। उन सभी का मेकअप करने में बहुत समस्या होती थी। उन्होंने कहा, जब लंका दहन का सीन करना पड़ा तो उस समय हमारी टीम को बहुत विचार विमर्श करना पड़ा। समस्या ये थी कि रस्सी से बनी पूंछ में आग लगाने में काफी रिस्क था, इसलिए हमें कारीगर को बुलाकर उस सीन के लिए स्पेशल पूंछ बनवानी पड़ी। तब दारा सिंह जी को हर दिन छह घंटे भूखा रहना पड़ता था। इस सीन के दौरान उन्होंने सात दिनों तक कई घंटे ऐसे बिताए और फिर इसे शूट किया। रामायण का प्रसारण दूरदर्शन पर पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी से शुरू हुआ और आखिरी एपिसोड इकतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी को देखने को मिला था। ये सीरियल रोज सुबह साढ़े नौ बजे टीवी पर आता था। सीरियल की पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ गई कि जब भी ये टीवी पर आता तो हर जगह सन्नाटा छा जाता था। घरों के बाहर कर्फ्यू जैसे हालात हो जाते थे। खुद रामानंद सागर को विश्वास नहीं हुआ कि उनका बनाया सीरियल इतना ऐतिहासिक हो जाएगा। इस सीरियल में काम करने वाले एक्टर्स को भगवान की तरह माना जाने लगा।
इसी के साथ बने Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।